हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. पिछले कुछ दिनों से भारत में जिस तरह से wikipedia और उसकी जो पेरेंट कंपनी है विकीमीडिया और एएनआई जो भारत की एक न्यूज संस्था है, एक समाचार संगठन है, उसके बीच में जिस तरह का विवाद चल रहा है उसके बारे में तो मैं आपको पहले बता चुका हूं। अब इस विवाद में एक नया चरण और जुड़ गया है और भारत की केंद्र सरकार ने, यानी कि भारत सरकार ने wikipedia को एक नोटिस जारी किया है जिसमें कई सारे महत्वपूर्ण सवाल wikipedia से पूछे गए हैं और एक बड़ा आरोप भी उस पर लगाया गया है। यह पूरा मामला क्या है, इसके पीछे इसके पीछे तर्क क्या है, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। अगले पांच मिनट में केवल आपको समझा दूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इसमें कॉन्सेप्ट्स हैं, तो जुड़े रहिएगा। आ, लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि अगर आपको लगता है कि भाई UPSC की तैयारी कौन सी किताबों से करनी है तो आप StudyIQ IAS Hindi का 18 किताबों का ये जो सेट है इसको ले सकते हैं। अगर आप इस सेट को ले लेते हैं तो फिर निश्चित तौर पर आपको और कोई किताब पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप AJLIVE कोड लगाकर इनको चार हजार दो सौ निन्यानवे रुपए में प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप एनसीईआरटी की तैयारी करना चाहते हैं तो एनसीईआरटी की तैयारी जो है उसके लिए भी आप हमारा ये पांच किताबों का सेट जो है ये आप ले सकते हैं मात्र एक हजार एक सौ निन्यानवे रुपए, यानी कि ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए में। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की किताबें जो है आपको यहां पर मिल जाएंगी और आपका एनसीईआरटी पूरा कवर हो जाएगा, तो आप आज ही इससे भी जुड़ सकते हैं। चलिए अब एक बार जानने की कोशिश करते हैं कि यह पूरा मामला जो है ये है क्या। तो हुआ ये, ये पूरे विवाद की शुरुआत जो है वास्तव में, या पहले आपको बताता हूं कि wikipedia अपने आप को कैसे पोजीशन करता है, wikipedia क्या कहता है कि वो क्या है। wikipedia अपने बारे में यह कहता है कि हम एक यूजर जनरेटेड एनसाइक्लोपीडिया है। wikipedia यह कहता है कि भाई हम खुद अपना कंटेंट उत्पन्न नहीं करते, हम एक यूजर द्वारा उत्पन्न, एक यूजर द्वारा उत्पन्न किया जाने वाला हम एक एनसाइक्लोपीडिया हैं। एक बेसिकली ऐसी वेबसाइट है जिस पर आपको तमाम चीजों की जानकारी मिलेगी, लेकिन wikipedia यह कहता है कि हम अपना कंटेंट खुद नहीं बनाते, हम तो केवल एक Intermediary हैं। wikipedia अपने आप को क्या कहता है? wikipedia कहता है कि हम एक Intermediary हैं। Intermediary मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि यह कहता है कि हम एक प्रकार के मध्यस्थ हैं।
हम जो है, हम एक प्रकार के बस मध्यस्थ हैं। लोग हमारे ऊपर, हमारे वेबसाइट पर एडिटर्स होते हैं, वो अपना कंटेंट लिखते हैं, उन पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं है, वो चीजें लिखते हैं, उन्हीं की हमने जांच की प्रक्रिया भी बना रखी है, वही आपस में जांच करते हैं, वही आपस में अगर कोई कंटेंट गलत हो जाए, सही हो जाए तो उसको ठीक भी करने का काम करते हैं। इस तरह से wikipedia काम करता है, ये wikipedia का दावा है। अब सवाल यह आता है कि एएनआई के साथ wikipedia का क्या विवाद है। यह मैं आपको पहले बता चुका हूं। एएनआई और wikipedia का विवाद जो है वो क्या है कि एएनआई जो न्यूज संस्था है, इसका जो wikipedia पेज था, इस पर लिखा गया था कि एएनआई जो है वो एएनआई जो है वो अब इसमें क्या था, आ, हाँ जी, एएनआई और wikipedia का, का जो विवाद है उसमें क्या है कि एएनआई के wikipedia पेज पर इस पर आरोप लगाया गया था कि ये एक सरकारी प्रोपेगेंडा फैलाने वाला न्यूज एजेंसी है। जिस बात पर एएनआई ने बहुत आपत्ति की। एएनआई ने कहा कि भाई ये हमको बदनाम करने की साजिश है। उन्होंने wikipedia पर दो करोड़ रुपए की मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया और दिल्ली हाईकोर्ट इसके बाद कई बार wikipedia को फटकार लगा चुका है कि भैया आपको भारत में काम करना है तो भारत के कानूनों को मानना पड़ेगा। शुरुआत में wikipedia इस मामले में सहयोग नहीं कर रहा था, दिल्ली हाईकोर्ट की फटकार के बाद wikipedia सहयोग करने लगा। उसके बाद एक और चीज क्या हुई थी कि wikipedia ने इस मुकदमे का भी एक पेज बना दिया था, जिस पर दिल्ली हाईकोर्ट ने उस पेज को डिलीट करवाया कि उस पेज को तो आपको डिलीट करना पड़ेगा। जो एक मुकदमा चल रहा है, ठीक है, उस एक मुकदमे का के बारे में आप बार बार नहीं लिख सकते, उसके बारे में कोई एक पार्टी अपनी वेबसाइट पर छापे ये उचित नहीं है, ये बोलकर दिल्ली हाईकोर्ट ने उस पेज को डिलीट कराया। अब केंद्र सरकार ने क्या किया है, केंद्र सरकार ने wikipedia को एक नोटिस जारी किया है। केंद्र सरकार ने क्या किया है, wikipedia को नोटिस दिया है और इस नोटिस में उन्होंने कहा है, नोटिस की भाषा में क्या लिखा है कि wikipedia पर बार बार इस तरह के आरोप जो हैं वो लगे हैं कि wikipedia जो है वो बायस्ड है, यानी कि उन पर निरंतर जो है पक्षपात के आरोप लग रहे हैं। यह बात सरकार ने अपने नोटिस में लिखी है कि wikipedia पर हमेशा क्या हुआ है, पक्षपात के आरोप लगे हैं और साथ के साथ इन पर गलत जानकारी फैलाने के भी आरोप लगे हैं कि पक्षपात ये कर रहे हैं, गलत जानकारी फैला रहे हैं, इस तरह के आरोप जो हैं wikipedia पर निरंतर लगे हैं। ये बात सरकार ने कही है कि भाई ये आरोप जो है ये नोटिस में लगाए गए हैं। इसके अलावा सरकार ने एक चीज ये भी कही है कि आप ये बताइए कि आपको हम Publisher क्यों ना माने, यानी कि आपको हम मुद्रक क्यों ना माने और आपको हम मध्यस्थ क्यों माने।
यह भी एक सवाल जो है सरकार ने पूछा है। अब देखिए इसमें फर्क क्या है कि, अ, सोशल मीडिया में या फिर इंटरनेट पर छपने वाली जानकारी के मामलों में क्या होता है, मध्यस्थों को बहुत तरह की कानूनी सुरक्षा प्राप्त होती है। मध्यस्थ मतलब क्या होता है, Intermediary, जैसे यूट्यूब हो गया या फेसबुक हो गया। अब जैसे यूट्यूब पर मान लीजिए कोई व्यक्ति कोई आपराधिक वीडियो बना के डालता है, जैसे मान लीजिए यूट्यूब पर आज मैं एक वीडियो बना के डालता हूं जिसमें मैं किसी को हत्या की धमकी देता हूं या अपहरण की धमकी देता हूं, तो मेरे ऊपर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। यूट्यूब को आप उसके लिए जिम्मेदार नहीं मानोगे क्योंकि यूट्यूब एक मध्यस्थ है। यूट्यूब का काम क्या है, मध्यस्थता करना, वो तो एक प्लेटफॉर्म प्रदान कर रहा है, Intermediary है। लेकिन अगर जैसे कोई किताब छपती है, अगर किसी किताब में आपत्तिजनक सामग्री पाई जाती है तो किताब का Publisher पर भी कानूनी कार्रवाई की जाती है क्योंकि वो मुद्रक होता है। इन दोनों का फर्क समझिए। तो सरकार ने कहा कि आपको हम मुद्रक क्यों ना माने, आप अपने आप को मध्यस्थ की तरह क्यों प्रस्तुत कर रहे हो, आप तो मुद्रक हो। दिल्ली हाईकोर्ट ने भी wikipedia को यह कहा था कि अगर आप मध्यस्थ हो, भाई अगर आप ये कहते हो हम तो मध्यस्थ हैं, हम तो Intermediary हैं, तो अगर आप Intermediary हो तो अगर किसी का कॉन्ट, अगर मान, Intermediary का मतलब क्या है कि जो कंटेंट आ रहा है उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, कंटेंट पे आपका कोई नियंत्रण नहीं है। अगर ऐसा है तो कुछ कंटेंट अगर हम हटवा भी देते हैं तो आपको इतनी दिक्कत क्या है? भाई wikipedia का यही तो कहना है कि हमारे इतिहास में, हमारे बिजनेस मॉडल में आज तक हमने कोई पेज डिलीट नहीं किया। तो दिल्ली हाईकोर्ट ने भी इनसे यही पूछा कि अगर आप वास्तविकता में जैसा आप कहते हो कि आप Intermediary हो, मध्यस्थ हो, तो अगर आप मध्यस्थ हो तो आपको कंटेंट हटा देना चाहिए जिस कंटेंट पे दिक्कत आ रही है। जैसे यूट्यूब है, भाई यूट्यूब पर कोई आपत्तिजनक वीडियो जाता है, कोई शिकायत करता है तो यूट्यूब उस वीडियो को हटा देता है। तो यूट्यूब नहीं कहता कि नहीं नहीं हम तो अपने वीडियो को बचा के रखेंगे, यूट्यूब हटा देता है। आप शिकायत कीजिए, कम्युनिटी कंप्लेन जाती है या सरकार कंप्लेन करती है यूट्यूब को, यूट्यूब इस वीडियो को हटा देता है। तो यहां पर जो है यह कहा गया wikipedia से कि अगर आप वास्तविकता में मध्यस्थ हैं तो आपको कंटेंट के हटने से समस्या क्या है, तो आप कंटेंट हटने से आपको क्या समस्या है और आप कंटेंट की रक्षा के लिए क्यों खड़े हो जाते हो हर बार? अगर आप केवल मध्यस्थ हो, अगर आप कंटेंट की रक्षा कर रहे हो तो आपको यह मानना पड़ेगा कि वो कंटेंट आपका है, आप उसके मुद्रक हैं, यह आपको मानना पड़ेगा। तो ये एक सवाल जो है सरकार ने यहां पर पूछा है wikipedia से, और इस पर यह एक टेक्निकल पॉइंट है, लेकिन यह इस मामले को पूरी तरह से एक नया रूप दे सकता है। और अगर इस मामले में यह सिद्ध हो जाता है या फिर यह मान लिया जाता है कि wikipedia वास्तव में मुद्रक है, तो फिर इस कंटेंट की सारी जिम्मेदारी wikipedia पे आ जाएगी। मानहानि के सारे मुकदमों में wikipedia का पक्ष जो है कमजोर हो जाएगा और आगे के लिए भी wikipedia पर कोई भी आपत्तिजनक सामग्री अगर छापी गई तो उसकी सीधी जिम्मेदारी इस कंपनी पर आ जाएगी। और इस बात की भी संभावना है कि फिर wikipedia हो सकता है भारत में अपनी सेवाओं को कम करने के बारे में भी सोचे। तो लंबे समय तक इसका प्रभाव हमको देखने को मिल सकता है, इस मुकदमे का जो भी निर्णय होगा या इस नोटिस का जो भी निर्णय होगा। wikipedia इसका किस तरह से जवाब देता है, इस पे कानूनी जो दांव पेच हैं वो किस तरह से लगाए जाते हैं, ये जैसे ही मुझे मालूम चलेगा मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अभी के लिए इतना ही। जाते जाते आपको एक बार फिर बता दूं कि भाई हमारा पांच पुस्तकों का एनसीईआरटी का सेट केवल बारह सौ रुपए में उपलब्ध है। एनसीईआरटी में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना ये सब आप इससे सीख सकते हैं। पांच किताबें हैं, history, geography, polity, economics, science and technology, पूरी एनसीईआरटी कवर हो जाएगी। इसके अलावा कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। या फिर आप पूरे UPSC के लिए अगर पुस्तकों का सहयोग चाहते हैं तो हमारा 18 किताबों का सेट है। आ, सारी हर विषय की किताबें, even previous year question papers जो है उनकी भी किताबें हमारी इसमें शामिल हैं। तो आप इस इस सेट से जुड़ सकते हैं। AJLIVE कोड लगाकर केवल चार हजार दो सौ निन्यानवे में आपको यह भी मिल जाएगा। तो जो भी सूटेबल हो वो आप आज ही खरीद लीजिए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।